Hello guys, welcome to Ram Academy. Okay, सबसे पहले मैं ये बोलना चाहूँगा कि आप ना इस पूरी वीडियो को देखें, ठीक है? आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, ठीक है? और आज हम कर रहे हैं matrices class 12th का, जैसे कि मैंने प्रॉमिस किया था कि धीरे धीरे जो है मैं सारी वीडियोस लेके आऊँगा, ठीक है ना? धीरे धीरे जैसे ही मुझे टाइम मिलता है धीरे धीरे मैं सारी वीडियोस लेके आऊँगा। और अभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों को इस लॉकडाउन के टाइम में प्रॉब्लम आ रही है, जैसे matrices का चैप्टर करना है, ट्रिग्नोमेट्री करनी है, तो मैं ये सारी वीडियोस Inverse trigonometry करनी है या इंटीग्रेशन करनी है जो स्टार्टिंग में हमें ज़रूरत होती है, वैसे टेंथ के लिए नाइन्थ के लिए, एवरीथिंग विल बी अपलोडेड, बस थोड़ा सा सब्र रखें। अच्छा, तो आज हमने करना है matrices. तो पहले तो देखो एप्लीकेशंस ऑफ matrices कि यार matrices पढ़नी क्यों है, हमने बहुत बार पढ़ी होगी, मतलब जिन्होंने पढ़ा है पहले या दोबारा वीडियो देख रहे हैं तो हम दोबारा ही पढ़ते हैं second time third time revision के लिए, जब हमसे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते तो हम बहुत बार पढ़ते हैं, वो समझ आता है यार क्यों पढ़नी है matrices, समझ नहीं आ रहा कुछ। आपको ना मैं बेस्ट एग्जांपल दूंगा कि क्यों हमने matrices पढ़नी है, मतलब बेस्ट एप्लीकेशन बताने वाला हूँ कि matrices क्यों पढ़नी है हमने, ठीक है। जैसे कि तो matrices तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं, पता नहीं हमें भी कोई बताता नहीं था कि क्यों एप्लीकेशंस हैं, क्यों पढ़ना है, बस पढ़ लो और क्वेश्चन सॉल्व कर लो। नहीं, बिल्कुल नहीं। वाई, जब आप वाई ख़त्म करते हो ना अपनी लाइफ से, अपनी ज़िंदगी से, तो फिर बंदा ऐसे ही पढ़ता जाता है बेसिकली। तो आपको जो ये वाई है ये अपने लाइफ में, भाई क्यों ऐसा होता है, क्यों ये बादल्स का कलर चेंज क्यों हो रहा है, बादल्स चेंज क्यों हो रहे हैं, ठीक है ना, वाई रेनबो फॉर्मेशन आपका क्यों ऐसा क्यों हो रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में क्यों हो रहा है। जब भी कोई आप चीज़ पढ़ते हो, चाहे वो क्लास में पढ़ रहे हो, चाहे वो स्कूल में पढ़ रहे हो, घर पे पढ़ रहे हो, कॉलेज में पढ़ रहे हो, किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, आपने ये वाई अपनी लाइफ में जिंदा रखना है। लाइक ए किड, बच्चा देखा है ना, बच्चा कैसे करता है, मम्मी ऐसा क्यों होता है, पापा ऐसा क्यों होता है, ये सब चीज़ें अपने लाइफ में जिंदा रखना है। चलो जल्दी जल्दी आगे चलते हैं भाई, वरना आप कहोगे लेक्चर दे रहे हैं पता नहीं किस बात पे। एप्लीकेशन ऑफ matrices, जैसे कि ना अगर x plus y plus z equals to four है मान लो, और two x plus plus three y है प्लस फोर है इक्वल्स टू टेन हो गया, और four x plus nine y plus ten equals to twenty, कुछ भी हो गया ऐसा जिसमें हमें एक्स वाई जेड फाइंड करना है। तो देखो तीन, तीन वेरिएबल है, तो तीन वेरिएबल को सॉल्व करने के लिए तीन इक्वेशंस की जरूरत पड़ती है, हमेशा ध्यान रखना है। तो matrices इसमें बड़ी हेल्प करता है, जब आप आगे जाओगे चैप्टर में तो आपको इनवर्स निकालने को आएगा और find the value of x y z आएगा। तो ये सबसे बढ़िया एप्लीकेशन है अगर हम बात करें matrices के तो, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग, आगे कहाँ का यूज़ होता है, तो बेसिकली कौन कौन से एरिया में यूज़ होता है, जैसे कि कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के लिए, ठीक है, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के लिए हो गया। और अगर कोई मुझे कॉस्ट एलिमिनेशन करना है, किसी इंडस्ट्री में लग हैं और हमें कॉस्ट एलिमिनेशन करना है, तो कॉस्ट एलिमिनेशन के लिए यूज़ होता है। हाँ हाँ, रिजल्ट्स वगैरह को एनालाइज करना है, उसको स्टडी करनी है, तो भैया matrices यूज़ होता है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है matrices.
तो और एक क्रिप्टोग्राफी सुना होगा ना आपने, क्रिप्टोग्राफी। क्रिप्टोग्राफी क्या होता है? क्रिप्टोग्राफी एक टेक्निक होती है जिसमें आप कोड्स को राइट करते हो, राइटिंग कोड्स, या फिर आप सॉल्व करते हो कोड्स को। तो इन जगहों पे बहुत ज़्यादा जो है हमारा matrices यूज़ होता है, ठीक है। तो अब हमने करना है, देखो order of a matrix, topic का नाम है ऑर्डर ऑफ ए मैट्रिक्स। तो matrices क्या होती है? Matrices जो है वो क्लोज ब्रैकेट्स में लिखते हैं हम इनको, और ये एलिमेंट्स होते हैं इनके, तो ये इनको बोलते हैं। मान लो कि एग्जाम्पल मैं लिख रहा हूँ टू बाई टू की मैट्रिक्स, तो अगर मैं टू बाई टू की मैट्रिक्स लिख रहा हूँ तो ये वन टू थ्री फोर है मान लो, तो ये हो गया फर्स्ट रो, ये फर्स्ट रो है, तो ये हो गया मेरा फर्स्ट रो, ध्यान से देखो, ये हो गया मेरी सेकंड रो, और ये होगी मेरी फर्स्ट कॉलम, और ये सेकंड कॉलम। तो अकॉर्डिंग टू दिस ये फर्स्ट रो फर्स्ट एलिमेंट ऐसे कट रहा है। देखो अगर मैं आपको दूसरे पेन स्केच वगैरह दिखाऊं तो ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम हो गया, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम हो गया, सेकंड रो सेकंड रो, देखो ध्यान से, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम हो गया, सेकंड रो सेकंड कॉलम हो गया। तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम अगर मैं लिखूं तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम कितना आ गया, ये वन आ गया, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम। अब फर्स्ट रो सेकंड कॉलम कितना आ गया, तो टू आ गया। अब सेकंड रो फर्स्ट कॉलम कितना आ गया, देखो थ्री आ गया। सेकंड रो सेकंड कॉलम कितना आ गया, तो फोर आ गया, ठीक है। तो ये होता है। अब एक और बात बताऊं मैं, ऑर्डर ऑफ ए मैट्रिक्स होता है, ये रोज होगी और ये कॉलम हो गया हमारा। तो अगर मैं ऑर्डर को मल्टीप्लाई कर दूं, अगर मैं मान लो कि ऑर्डर को मल्टीप्लाई कर दूं ना, ऑर्डर को अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं टू इंटू टू फोर, तो इसे बोलते हैं number of elements present in the matrix, number of elements present in the matrix, ठीक है ना। तो ये हमारा नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो जाएगा प्रेजेंट इन द मैट्रिक्स, ध्यान रखना है आपने, ठीक है। इसके बाद एक और चीज़ है कि अगर मैं मान लो कि वन बाय थ्री की मैट्रिक्स लिखनी हो मुझे, एक मिनट, वन बाय थ्री की कह रहा हूँ मैं, थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स लिखनी हो अगर मुझे, तो अगर मुझे थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स लिखनी, बाय थ्री की मैट्रिक्स देखो, अगर तो मुझे थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स बनानी हो तो तीन रो होंगे और तीन होंगे कॉलम, ठीक है ना, तीन रो होंगे और तीन होंगे कॉलम। तो first row first column, first row second column, first row third column, second row first column, second row second column, second row third column, third row first column, third row second column और थर्ड रो थर्ड कॉलम, ठीक है ना। थोड़ा सा इसमें लेंथी वर्क होता है बेसिकली, अगर मतलब थोड़ा टाइम लगता है क्वेश्चन को करने में। अगर हम इसके बाद बात करें तो इसके बाद आता है हमारे पास types of matrices. Types of matrices कोई किसी ने नहीं पूछना यार टाइप्स ऑफ matrices क्या होता है, लेकिन ये क्वेश्चंस तभी सॉल्व होंगे जब आपको टाइप्स ऑफ matrices का पता होगा, ठीक है। तो देखो सबसे पहला मैट्रिक्स होता है कॉलम मैट्रिक्स।
कॉलम मैट्रिक्स जिसमें एक ही कॉलम होगा, ठीक है, कॉलम मैट्रिक्स होगा तो होगा वन बाई थ्री, लाइक रुक जाओ तो अच्छा ये जो है ये ऐसे होना था, ठीक है, तो थोड़ा बड़ा बनाओ इसको, परफेक्ट बनाना है। तो इसमें वन बाई थ्री है, ठीक है ना, one by three, one by three, three by one, मतलब तीन रो नहीं है और एक ही कॉलम होगा तो कॉलम कहलाएगा आपका। जैसे वन टू थ्री होगा, देखो तीन रो है लेकिन कॉलम एक है। दूसरा होता है जिसे बोलते हैं हम लोग रो मैट्रिक्स, ठीक है, रो मैट्रिक्स। तो रो मैट्रिक्स में आप समझ ही गए होंगे, ये थ्री बाय वन है तो उसने वन बाय थ्री होना है रो मैट्रिक्स में। तो वन टू थ्री, देखो एक ही रो है लेकिन तीन कॉलम है। और तीसरा हो गया हमारे पास स्क्वायर मैट्रिक्स, ठीक है ना, स्क्वायर मैट्रिक्स। तो स्क्वायर मैट्रिक्स होता है जैसे कि टू बाई टू, दोनों रोज और कॉलम सेम होने चाहिए, rows should be equal to column. तो जैसे वन टू थ्री फोर हो गए रो। अब थ्री बाई थ्री का भी रो मैट्रिक्स हो सकता है, थ्री बाई थ्री का, तो one two three four five six seven eight nine, तो थ्री, थ्री तीन रो तीन कॉलम होने चाहिए, तीन रो तीन कॉलम। कुछ नहीं है, जस्ट इंट्रोडक्शन हो रही है, अभी हम करेंगे एग्जाम्पल्स वगैरह। फोर्थ हो गया हमारे पास डायगोनल मैट्रिक्स। डायगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, देखो डायगोनल मैट्रिक्स में only there are diagonal elements present. मान लो कि टू बाई टू की डायगोनल मैट्रिक्स है तो डायगोनल एलिमेंट्स ही प्रेजेंट होंगे, rest of the elements are zero, ठीक है। तो डायगोनल एलिमेंट्स अगर मैं थ्री बाई थ्री में बात करूँ तो one zero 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 two zero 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 four. आप फिर नोट करो कि डायगोनल एलिमेंट्स ही प्रेजेंट है, बाकी रेस्ट ऑफ द मैट्रिक्स के जो एलिमेंट्स है वो जीरो के जीरो है। पांचवा आता है हमारे पास जिसे बोलते हैं आइडेंटिटी मैट्रिक्स। अरे बहुत ज़्यादा यूज होता है। It is denoted by I. I लिख दिया मतलब भैया ये होता है, अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपसे टू बाई टू की पूछ रहे हैं जीरो वन, इसमें डायगोनल एलिमेंट देखो रेस्ट ऑफ द मैट्रिक्स के एलिमेंट तो जीरो होंगे, लेकिन डायगोनल एलिमेंट्स की वैल्यू सिर्फ वन ही होगी। वन के अलावा डायगोनल में होगा कुछ और हो सकता है वन टू थ्री फोर, लेकिन आइडेंटिटी में सिर्फ वो डायगोनल एलिमेंट्स वन ही होंगे। अच्छा थ्री बाई थ्री के पूछ दिया तो one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन, खत्म, ठीक है। तो चलो चलते हैं अब हम एग्जाम्पल नंबर वन पे चलते हैं। तो एग्जाम्पल नंबर वन क्या है, consider the following matrices regarding the number of man and women. Actually book नहीं है, मैंने बुक मंगवाई है, तो जब बुक आएगा तो क्वेश्चन आंसर लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम सीधा कर देंगे, ठीक है। तो आज के लिए इससे काम चला लो। तो ये नंबर ऑफ वुमेन और मैन, मैन वर्कर, वर्कर्स हैं और ये तीन फैक्ट्रियों में लगे हुए हैं, एक दो तीन। तो मैन वर्कर्स हैं thirty, twenty five, twenty seven first factory में, और वुमेन वर्कर है twenty five, thirty one, twenty six second और थर्ड फैक्ट्री में, थर्ड फैक्ट्री में। Represent the above information in the form of three by two. तो थ्री बाई टू कुछ भी मान लो, ए मान लेता हूँ, चलो मैं मान लिया मैंने। तो thirty, twenty five, twenty seven, twenty five हो गया, और यहाँ पे अपना आ गया थर्टी वन, और यहाँ पे आ गया हमारा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो रिप्रेजेंट तो कर दिया हमने।
आगे क्या पूछता, ये बात हो गई क्लियर। आगे पूछता कि बताओ कि what does the entry in which the third row and second column, third row, first row first column, first row second column, second row first column, second row second column, second row third row first column, third row second column, ये वाला है। ये क्या करता है, ये हमें बताता है कि कितनी वुमेन जो है, वुमेन, ये वुमेन वर्कर है, वो थर्ड रो में काम कर रही है, ठीक है। तो number of women, sorry factory third में number of women working in, working in third factory, factory और इंडस्ट्री जो भी है इसमें काम कर रही है, कितनी काम कर रही है, ठीक है। तो अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड पे, example number second. If a matrix has eight elements, कह रहा है कि अगर, अगर किसी मैट्रिक्स में आठ एलिमेंट है तो what are the possible orders, कितने ऑर्डर हो सकते हैं। मैंने आपको बताया देखो कि अगर कोई मैट्रिक्स है और उसका ऑर्डर है थ्री बाई टू तो एलिमेंट्स कितने होंगे, छः। और अगर कभी कोई मैट्रिक्स है फोर बाई फोर, उसका ऑर्डर है फोर बाई फोर, तो उसके एलिमेंट्स हो गए सिक्सटीन, ठीक है। मतलब इन ऑर्डर को मल्टीप्लाई कर दो तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स आते हैं। अभी अगर एट एलिमेंट्स है तो कितने बाय कितने का होगा ऑर्डर, ऑब्वियसली बात है वन बाई एट का भी हो सकता है, एट बाई वन का भी हो सकता है, टू बाई फोर का हो सकता है तो फोर बाई टू का भी हो सकता है। और कोई आ सकता है जिसमें एट हो? नहीं, एट तो किसी में नहीं आता। और थ्री टू या सिक्स तो थ्री टू या सिक्स होता है, एट थोड़ी होता है। तो एट लाने के तो भाई यही तरीके हैं सिर्फ, ठीक है। अच्छा, अब एग्जाम्पल थर्ड देखो, construct a three by two matrix whose elements are given by A के पावर में I J equals to one by two mod I minus three J. देखो मोड है तो पहली बात तो मोड का मतलब बताऊँ, मोड ना हमेशा आपको पॉजिटिव वैल्यू देगा, ठीक है ना, इसने आपको पॉजिटिव वैल्यू देना है ए आई जे। तो पहले तो थ्री बाई टू के मैट्रिक्स, तो हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है थ्री बाई टू के मैट्रिक्स जिसमें मुझे चाहिए फर्स्ट तीन रो है दो column, first row first column, first row second column, second row first column, second row second column, third row first column और थर्ड रो सेकंड कॉलम, ठीक है। तो मुझे, मुझे यहाँ पे वन वन पुट कर देना है, जब मैं वन वन पुट कर दूंगा तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम आ जाएगा ए आई जे। तो मैं वन वन पुट कर रहा हूँ, वन वन इक्वल्स टू, तो वन बाई टू वन, आई की जगह one minus three one mod, तो कितना आ गया बताओ, कितना आ गया first row first column, one one minus three minus two upon two, तो कितना आ गया माइनस टू अपॉन टू, ये तो मोड है तो टू बन जाएगा वो, और टू बाई टू कितना हो जाएगा वन, पहला एलिमेंट आ गया मेरा, कितना आ गया पहला एलिमेंट वन आ गया, ठीक है। तो अब यहाँ लिख रहा हूँ मैं फर्स्ट और सेकंड कॉलम, आई की वैल्यू वन है और जे की वैल्यू टू है, तो वन माइनस मोड है ये थ्री इंटू टू, तो ये आ गया one by two one minus six, ठीक है। तो कितना आ गया ये one by two minus five, तो ये आ गया फाइव बाई टू, फर्स्ट और सेकंड कॉलम आ गया भाई फाइव बाई टू, दो एलिमेंट्स हो गए मेरे पक्के, फर्स्ट और फर्स्ट कॉलम हो गया और फर्स्ट और सेकंड कॉलम भी हो गया। अब आ जाओ सेकंड रो फर्स्ट कॉलम पे, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, फिर निकालेंगे सेकंड रो सेकंड कॉलम, तो second row first column one minus sorry two, I की वैल्यू टू है ना, देखो आई की वैल्यू टू है और थ्री इंटू वन, तो कितना आ गया one by two, two minus three माइनस वन, तो ये आ गया वन बाई टू, ठीक है। Second row second column, one by two, two minus three into two, one by two, two minus six, one by two minus four, which is equal to four by two, क्योंकि मोड ने पॉजिटिव देता है तो आ गया टू। अब आता है third row first column, third row first column, I की वैल्यू थ्री है और थ्री इंटू वन जीरो आ गया, देखो थ्री माइनस थ्री। और third row second column, I की value three minus three into two, तो हाफ थ्री माइनस सिक्स कितना आ गया ये माइनस थ्री बाई टू, मतलब three by two. So the matrix becomes, so the matrix becomes, तो मैट्रिक्स की कितनी वैल्यू होगी, आंसर लिख देना आपने कितना, वन फाइव बाई टू। भाई उल्टा मत लिख देना, इधर रो लिख रहे हैं पहले हम, कई कॉलम लिख के आते हैं, ध्यान रखना है। Minus one by two, second row first column, second row second column, कितना आ गया टू, और फिर ये जीरो और ये थ्री बाई टू, ये यहाँ तक खींच दो इसको मैट्रिक्स को, ठीक है। ये तो था हमारा example number third. Example number third है, चेक कर लो भाई, ठीक है। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बोल देना, क्लियर करा देंगे। अच्छा अब example number four, example number four कैसे करना है देखो, ये कह रहा है कि find the values of A B C X Y Z, ये नहीं पढ़ा अभी तक हमने, तो कैसे देखो बहुत ही ज़्यादा आसान है। दो matrices तभी इक्वल होंगी जब उनका ऑर्डर इक्वल होगा। तो ऑर्डर बताना जरा इसका, सोचो कितना ऑर्डर है, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन बाय तीन है भैया, और ये भी तीन बाय तीन है। अच्छा matrices जब इक्वल होती है ना तो उसका पहला एलिमेंट जो है वो पहले एलिमेंट के इक्वल होता है, पहला एलिमेंट पहले इक्वल एलिमेंट के इक्वल होगा। तो ये क्या मैं कह सकता हूँ x plus three equal zero? हाँ हाँ बड़े आराम से। तो x plus three equal zero, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई माइनस थ्री। वाह ये तो आसान है। फिर तो मैं ये वाला कह सकता हूँ इसके इक्वल है, हाँ तो कह देंगे z plus four equal to six, six minus four, Z की वैल्यू आ गई टू, बिल्कुल सही है। वाह ये तो बहुत ज़्यादा आसान है। एक्स आ गया, वाई जेड आ गया, वाई रह गया, वाई भी निकाल देते हैं इसको, इसके इक्वल कर देते हैं। Two y minus seven equal to three y minus two, y इधर ले आओ, माइनस थ्री वाई और माइनस टू माइनस सेवन जाके प्लस सेवन हो गया, माइनस वाई फाइव और वाई की वैल्यू आ गई माइनस फाइव। बॉक्स बना लो भैया, एक्स वाई जेड तो निकाल दिया आपने। अब ए रह गया, ए, ए बोल रहा है कि ए बी सी निकालो, इसको इसके इक्वल करो, A minus one equal to minus three, देखो माइनस थ्री प्लस वन, ए की वैल्यू आ गई माइनस टू, ठीक है ना। अब बी की वैल्यू भी कर देते हैं, कैसे करेंगे बी की वैल्यू, कुछ भी नहीं, अब पहले इसको इसको करो, सी की, सी की वैल्यू आ जाएगी, देखो two c plus two equal to zero, तो two c equal to minus two, two से टू कट गया तो सी की वैल्यू आ गई माइनस वन।
ये तो आसान है काफ़ी, ठीक है। Next b minus three equals to two plus four, b minus three equals to two plus four, last है, मतलब b minus three equals to two plus four, two plus two b plus four, ये भी इधर आ गया माइनस टू बी हो गया, और उधर फोर है, ये माइनस थ्री उधर आ गया प्लस थ्री हो गया, minus b equals to seven, और बी की वैल्यू कितनी आ गई फिर माइनस सेवन। क्वाइट ईजी, कुछ भी था, फर्स्ट को फर्स्ट, सेकंड को सेकंड, थर्ड को थर्ड के इक्वल कर देना और वैल्यूज आ जाएगी फटाफट से। एक नंबर का क्वेश्चन आ सकता है ये पेपर में, ठीक है ना। नंबर अगर हम एग्जाम्पल नंबर फिफ्थ की बात करें तो find the value of A B C and D from the following equations. ये तो अब बहुत आसान से हो जाएगा आपसे, है ना। तो पहला क्या है, two A plus B equals to four, इसको इसके इक्वल करोगे, लिख लेते हैं two A plus B equals to four, A minus two B equals to minus three, five C minus B equals to eleven है ये, और four C plus three D equals to twenty four. हाँ, अब यहाँ पे देखो क्या है, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यूज नहीं निकल रही, यहाँ पे हम एलिमिनेशन मेथड को यूज़ करेंगे। तो इसको नाम दिया मैंने इक्वेशन वन टू थ्री फोर। तो पहले हम करेंगे वन एंड टू, तो two A plus B equals to four और A minus two B equals to minus three. तो मैं ना इसको टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, एलिमिनेशन मेथड ऐसी होता है, तो ये बन जाएगा टू टू ज़ा four A plus two B equals to eight, और ये एज इट इज रह गया। अब यहाँ मैंने साइन चेंज नहीं किया, ऑलरेडी प्लस माइनस हो रहा है, कट गया। तो फोर ए और फाइव बी ए, तो ट्रूथ मतलब ट्रूथ कह रहा हूँ मैं, वैसे ट्रूथ को भी लिखने की जरूरत नहीं होता, वो अपने आप ही दिखता है। वैसे ही प्लस होता है, प्लस अगर नहीं भी लिखा तो भी इसका मतलब ये है कि प्लस है। तो फोर ए प्लस ए क्या हो गया, फाइव ए, आठ में से तीन क्या पाँच, तो ए की वैल्यू तो आ गई वन। अगर ए की वैल्यू वन आ गई तो अगर मैं इसमें पुट कर दूँ इन दोनों में से किसी में, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू में, तो बी आ जाएगा। तो यहाँ लिखोगे आप put the value of A in equation first, ठीक है। तो मैं जानबूझ के स्लो स्लो जा रहा हूँ। Two A minus two B equals to minus three, A minus two B equals to minus three, A की value one minus two B equals to minus three, तो minus two B equals to minus three plus one, भाई कित माइनस वन कितना हो गया भाई, माइनस फोर, माइनस से माइनस कट गया, टू से टू कट गया, तो बी की वैल्यू आ गई टू, ठीक है ना। बी की वैल्यू आ गई, बी की वैल्यू आ गई टू। ध्यान से, एग्जाम्पल नंबर फोर है हमारा। I think there is some kind of mistake, कुछ गलत है हमारा एग्जाम्पल में, ठीक है, एग्जाम्पल में कुछ गलत है, लेट मी चेक। तो नहीं नहीं, एक्चुअली में ये जो है बिल्कुल ठीक है, मुझे लगा आंसर गलत है लेकिन आंसर ठीक है। ए की वैल्यू वन और बी की वैल्यू टू आ रही है। अब take three and four, five C minus D equals to eleven और four C plus three D equals to twenty four. तो आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पे थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं और हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये आ गया थ्री फाइव ज़ा fifteen C minus three D equals to thirty three and four C plus three D equals to twenty four. तो ये कैंसिल हो गया, तो ये ना आ गया नाइनटीन सी इक्वल्स टू चार तीन सात और फिफ्टी सेवन, तो नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन होता है, तो सी की वैल्यू आ गई थ्री। तो देख रहे हो आप, ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू टू है, सी की वैल्यू थ्री है।
अब अगर मैं इसमें पुट कर दूँ five C minus D equals to eleven में, तो सी की वैल्यू आ गई है थ्री, तो आई थिंक पंद्रह minus D equals to eleven हो गया, पंद्रह में से ग्यारह और माइनस डी जरा के डी हो गया, तो डी की वैल्यू आ गई चार। ठीक है, देख लो एक बार ध्यान से, डी की वैल्यू आ गई चार, तो ए की वैल्यू आ गई वन, बी की वैल्यू आ गई टू, और सी की वैल्यू ये निकाली मैंने थ्री, और डी की वैल्यू निकाली हमने फोर। तो बेसिकली ये तो वन टू थ्री फोर हो गया। हम्म, ये वन टू थ्री फोर हो गया। एग्जाम्पल नंबर फिफ्थ क्लियर है। तो अब हम चलते हैं एक्सरसाइज पे। excercise 3.1 देखो ध्यान से, 3.1 का पहला क्वेश्चन अगर आप देखोगे बुक में तो आपको पहला क्वेश्चन मिलेगा कि ये मैट्रिक्स दे रखी है, इसका और इसका पहले तो पहले तो ऑर्डर पूछ रहा है, तो ऑर्डर तो पता चल गया आपको एक दो तीन, तीन बाय एक दो तीन चार, तीन बाय चार भैया पहला आंसर आ गया, order equals to three by four. फिर नंबर ऑफ एलिमेंट्स तो मल्टीप्लाई कर दो, three into four equals to twelve. हाँ, अब पूछ रहा है कि first row third column, first row third column nineteen, first row third column, second row first column, ये देखो second row first column thirty five, thirty five अपना लिख लेना ढंग से। और third row third column, third row third column minus five, second row fourth column, confuse कर रहा है, second row fourth column twelve, और second row third column, second row third column five by two. ठीक है ना, तो ये ध्यान से कर लेना। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखो, if the matrix has twenty four elements, example जैसा है, what are the possible orders. बहुत आसान हो गया है तो क्या क्या ऑर्डर हो सकते हैं, तो भैया वन बाय ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर बाय वन भी हो सकता है, टू और ट्वेल्व के पहाड़ पे भी चौबीस आता है, चौबीस आ जाता है, तो बारह बाय दो भी हो सकता है, फोर बाय सिक्स तो सिक्स बाय फोर भी हो सकता है, और थ्री बाय एट तो एट बाय फोर भी हो सकता है। नाउ दे आर सेइंग, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते। नाउ दे आर सेइंग कि अगर तेरह एलिमेंट हुए तो, तो तेरह एलिमेंट हो तो हमें क्या वन बाय तेरह और तेरह बाय एक ही होगा, और कुछ थोड़ी हो सकता है। और तो तेरह किसी के टेबल में आता ही नहीं है, तेरह इज अ प्राइम नंबर। ठीक है, आगे चलते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्ड देखो आप, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, एग्जाम्पल नहीं है सॉरी क्वेश्चन है। If a matrix has eighteen elements, तो फिर ऑर्डर पूछ रहा है आपसे, तो बता दो वन इंटू एटीन, एटीन इंटू वन, और टू नाइन ज़ा एटीन होता है, नाइन टू ज़ा एटीन, और, और भी हो सकता है क्या, हाँ थ्री सिक्स ज़ा एटीन, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, और हो सकता है, और नहीं हो सकता। आप कह रहे हैं कि अगर पांच एलिमेंट हुए तो, तो पांच एलिमेंट हुए तो क्या वन बाय फाइव और फाइव बाय वन ही होगा ना फिर, और क्या हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा मेरे ख्याल से, हाँ नहीं होगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है हमारा कंस्ट्रक्ट Two by two matrix, two by two matrix निकालनी है। आप समझ रहे हो टू बाई टू मैट्रिक्स का मतलब? मैं बताता हूँ आपको कि मुझे first row first column, first row second column, second row first column, second row second column, two by two matrix निकालनी है। ए आई जे मुझे दिया हुआ है। चलो भाई, first row first column one one है, वन प्लस वन का होल स्क्वायर बटे में टू, तो वन प्लस वन हो गया टू का होल स्क्वायर बटे में टू, तो फोर बाई टू मतलब टू आ गया। ठीक है, यहाँ पे लाइन मार लेता हूँ, लाइन क्या मारनी, अब फर्स्ट रो सेकंड कॉलम ले लो, ऐसे पहले वाले का कर रहा हूँ मैं, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, आई की वैल्यू वन, जे की वैल्यू टू है, तो वन प्लस टू का होल स्क्वायर बटे में थ्री, थ्री का होल स्क्वायर हो गया टू है, थ्री का होल स्क्वायर हो गया नाइन और नाइन बटे में टू आ गया। और फिर हमारा कौन सा आना है, second row first column, second row first column, तो आई की वैल्यू टू है और जे की वैल्यू वन है, तो टू प्लस वन का होल स्क्वायर बटे में टू, थ्री का होल स्क्वायर हो गया नाइन बटे में टू। ये लो भाई, सेकंड रो सेकंड कॉलम, वहाँ ना चला जाऊँ मैं, यहाँ देखना है, यहाँ यहीं ध्यान देना है। तो टू प्लस टू का होल स्क्वायर बटे में टू, तो फोर का होल स्क्वायर हो गया सिक्सटीन अपॉन टू, तो आठ आ गया ये। तो मैट्रिक्स क्या बन गई भाई, मैट्रिक्स बन गई two nine by two, nine by two और एट। ध्यान देना है। फोर्थ का सेकंड क्या है कि A I J equals to I upon J, तो वन वन करोगे तो वन अपॉन वन आ जाएगा, तो वन आ गया, तो वन टू करोगे तो वन अपॉन टू आ जाएगा, और टू वन करोगे तो टू अपॉन वन आ जाएगा, और टू टू करोगे तो टू अपॉन टू वन आ गया, टू अपॉन टू वन। तो मैट्रिक्स बन गई one, one by two, two और वन, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फोर्थ का सेकंड हो गया, ठीक है ना, ध्यान रखना ये हमारा फोर्थ का सेकंड है। अब हमारा फोर्थ का थर्ड क्या है कि A I J equals to I plus two J का होल स्क्वायर। तो थर्ड है हमारा A I J equals to I plus two J का होल स्क्वायर अपॉन टू। तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम निकालना है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम निकालना है, सेकंड रो फर्स्ट कॉलम निकालना है और सेकंड रो सेकंड कॉलम निकालना है, ठीक है। तो वन और one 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 two by two का ऊपर होल स्क्वायर है, ठीक है। तो थ्री का whole square nine by two आ गया। और फर्स्ट रो थर्ड कॉलम करना है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो टू इंटू टू का होल स्क्वायर अपॉन टू, तो टू टू ज़ा फोर और वन फाइव बाय पच्चीस बाय दो आ गया, देखो, ठीक है ना। और थर्ड और सेकंड रो फर्स्ट कॉलम करोगे तो टू और यहाँ पुट करोगे वन का होल स्क्वायर अपॉन टू, तो कितना आ गया टू और two four, sixteen upon two, तो आठ आ गया भाई ये। और सेकंड रो सेकंड कॉलम में two plus two into two करोगे का होल स्क्वायर अपॉन में टू, तो कितना आएगा ये, तो ये आ जाएगा टू टू और फोर, छः का whole square, thirty six upon two, तो ये एटीन आ गया देखो। तो मैट्रिक्स क्या बन गई, मैट्रिक्स बन गई nine by two, twenty five by two, eight और एटीन, ठीक है ना। अच्छा एक और चीज़ मैंने ना पिछले क्वेश्चन में एक चीज़ गलत कर दिया शायद, वो क्या है कि थ्री इंटू एट था तो एट इंटू थ्री होना था, ठीक है ना। तो अब हम चलते हैं इस, वो ये हो गया फोर्थ क्वेश्चन हो गया हमारा, ये फोर्थ क्वेश्चन भी हो गया हमारा। तो उस फोर्थ क्वेश्चन के बाद हमारा आगे आएगा फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में हमें थ्री बाय फोर की मैट्रिक्स बनानी है, थोड़ा सा बड़ा काम है थ्री बाय फोर की मैट्रिक्स। तो थ्री बाय फोर की मैट्रिक्स में सबसे पहले मैं कोने में लिख लेता हूँ। थ्री बाय फोर का मतलब क्या होता है, first row first column, first row second column, first row third column, first row fourth column, second row first column, second row second column, second row third column, second row fourth column, Third row first column, third row second column, third row third column और थर्ड रो फोर्थ कॉलम। तो भैया निकालो, ये तो बहुत ही लंबा काम है। तो चलो first row first column, first column one by two minus three into one plus one, कितना आ गया भाई, minus two by two, mod of minus three plus two हो गया माइनस टू बाई टू, तो कितना आ गया भैया वन बाई, ये तो टू आ गया, तो टू बाई टू कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है। तो अब फर्स्ट रो सेकंड कॉलम निकाल लो, ठीक है, यहाँ लाइन मार लेते हैं। चलो first row second column, first row second column one two, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम आ गया माइनस थ्री वन आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे आ गया टू, तो minus three plus two minus one, पर माइनस वन का तो मोड आएगा तो ये वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग फर्स्ट रो थर्ड कॉलम पे, ठीक है, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, तो फर्स्ट रो थर्ड कॉलम में क्या है कि वन और थ्री है, तो ये आ गया one by two minus three into one और प्लस थ्री आ गया यहाँ पे सीधा, ये तो जीरो हो गया। तो फर्स्ट रो थर्ड कॉलम आ गया हमारा जीरो। तो ये मैट्रिक्स टाइप ही लिख दिया मैंने, first row first column, first row second column और फर्स्ट रो थर्ड कॉलम, लेकिन फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम रहता है अभी देखो, क्योंकि मेरे ख्याल से यहाँ चार कॉलम है, तो मैं फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम यहाँ निकाल देता हूँ। देखो फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम, तो one by two minus three into one plus four, तो माइनस थ्री प्लस फोर हो गया वन, तो कितना आ गया भैया ये वन बाई टू आ गया। देखो फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम, ठीक है ना, वन बाई टू आ रहा है, ध्यान से देख लो एक बार, कुछ गलत तो नहीं हो रहा। फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम, तो माइनस थ्री इंटू वन तो माइनस थ्री और प्लस फोर, तो ये आ गया minus three plus one by two, तो ये आ गया, हाँ वन, वन बाई टू ही आना है, ठीक है, ओके। तो ये जो ठीक था ये ठीक है हमारा। अब आते हैं हम सेकंड रो फर्स्ट कॉलम पे, तो second row first column, second row second column, second row third column और सेकंड रो फोर्थ कॉलम निकालना है हमने। तो सेकंड रो फर्स्ट कॉलम पे, ठीक है, तो टू पुट करना है भाई यहाँ पे, one by two minus three into two plus one, तो कितना आ गया ये, ये आ गया माइनस सिक्स और वन, तो ये आ गया माइनस फाइव, माइनस फाइव मतलब फाइव बाई टू आ गया। देखो गोले पाते चलते हैं फटाफट से, याद रहेगा कि क्या क्या निकाला है हमने, हम सर्कल पाते चलते हैं। तो सेकंड रो फर्स्ट कॉलम हो गया, सेकंड रो सेकंड कॉलम निकालते हैं, चलो। तो वन बाई टू, सेकंड रो second column minus three into two plus two, कितना आ गया minus six plus two minus four, मतलब फोर बाई टू, मतलब कितना आ गया टू आ गया भाई, गोला पा लिया। अब सेकंड रो थर्ड कॉलम निकालते हैं, तो वन बाई टू और minus three into two plus three minus six, तो ये आ गया भैया थ्री बाई टू, ठीक है। और सेकंड रो फोर्थ कॉलम एक ही साथ निकालने में आसानी होती है, लिख सकते हैं डायरेक्ट माइनस थ्री इंटू, देखो टू ही आ रहा है हमेशा, यहाँ पे फोर आ गया, माइनस सिक्स प्लस फोर कितना आ गया भाई माइनस टू, लेकिन मोड है तो वो टू बाई टू हो गया, तो ये तो वन ही हो गया। देखो अब आते हैं हम थर्ड रो फर्स्ट कॉलम पे, यहाँ से निकाल लेते हैं थर्ड रो फर्स्ट कॉलम। अब यहाँ थर्ड थ्री पुट होगा यहाँ पे, ठीक है ना, third row first column minus one by two बाहर है, minus three into three plus first column है। तो आप देखो अब ऐसे भी कर सकते हो आप, minus three into three second column two add कर दिया, जल्दी हो जाएगा। One by two minus three into minus three third column और third fourth column minus three into minus three और फोर्थ कॉलम, देख रहे हो आप। तो भैया minus nine plus one ten, ten by two मतलब फाइव आ गया।
ठीक है, ध्यान से देख लेते हैं दोबारा। नहीं नहीं, नाइन थ्री थ्री नाइन हो गया ना, माइनस थ्री, माइनस थ्री कैसे, माइनस थ्री क्यों पुट किया, ये माइनस थ्री वाली बात गलत हो गई हमारी, तो माइनस नहीं आने वाला कहीं पे भी, ये गलत हो गया हमारा, ध्यान दो, ठीक है ना। माइनस थ्री की जगह या माइनस थ्री हो गया, तो गलतियाँ ऐसी होती है। तो ये आ गया eight minus eight by two, तो फोर आ गया, और ये आ गया माइनस नाइन प्लस टू, तो कितना आ गया भैया, सेवन बाई टू आ गया। गोला पालो, ऐसे ही गलतियाँ होंगी। Minus nine plus three minus six, six by two three आ गया, और कितना आ गया ये देखो माइनस नाइन प्लस फोर कितना आ गया भाई, फाइव, तो फाइव बाय, देखो ध्यान से, माइनस नाइन और प्लस फोर, थर्ड और fourth column, minus nine plus five by two, ये फाइव बाई टू आ गया। तो क्या बन गया हमारा एलिमेंट, तो हमारा एलिमेंट बन गया, फटाफट से लिख लेते हैं। पहला है वन, वन बाई टू, फिर है, अ, जीरो और वन बाई टू, जीरो और वन बाई टू, फिर है five by two, two, three by two, one, और फिर है four, seven by two, three और फाइव बाई टू, ठीक है। तो ये फिफ्थ का सेकंड क्वेश्चन हो गया। तो भैया first row first column, first row second column, first row third column और फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम, ठीक है। और फिर second row first column, second row second column, second row third column, second row fourth column, ठीक है। और इधर आ जाएगा हमारा थर्ड रो फर्स्ट कॉलम, और ये हो जाएगा मेरा third row second column, third row third column और थर्ड रो फोर्थ कॉलम, क्योंकि थ्री बाय फोर की मैट्रिक्स बनानी है। फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम भाई टू वन माइनस वन कितना आ गया भाई, वन आ गया। चेक कर लो, गोला पाते चलते हैं। फर्स्ट रो सेकंड कॉलम ये तो सेम ही रहेगा, माइनस टू तो जीरो आ गया, जीरो पे भी गोला पालो। अब first row third column three, मतलब सेम चीज़ है, माइनस थ्री तो माइनस वन आ गया। और फर्स्ट रो फोर्थ कॉलम भैया माइनस टू आ गया। बहुत आसान लग रहा है, ऐसे एक साथ लिखने में मज़ा आ रहा है और आसान भी लगे, लगेगा आपको। Second row first column two minus one, four में से एक गया थ्री आ गया। देखो second row second column two लिख दो, फोर और माइनस टू टू आ गया। सेकेंड रो थर्ड कॉलम चार में तीन का एक आ गया। चेक कर लेना भाई, गलती भी हो सकती है कहीं कहीं पे, जल्दी जल्दी में हो जाता है गलत, ठीक है। Minus four two four minus four zero आ गया। थर्ड रो फर्स्ट कॉलम, ऐसा मत सोचना कि गलती नहीं होती, गलतियाँ सबसे होती हैं। Three minus one, six minus one five आ गया। Two three minus two, six minus two four आ गया, ठीक है। और टू थ्री देख रहे हो ना, थ्री माइनस थर्ड कॉलम, फिर सिक्स में से थ्री गया थ्री आ गया। और third row fourth column, third row fourth column, six में से चार गया दो आ गया। तो अब लिख दो मैट्रिक्स, क्या मैट्रिक्स है, three by first row first column first row second column first row third column first row fourth column, second row first column second row second column second row third column fourth column, आप आपको पता ही है।
अब आप समझदार हो गए इतने देर में ही। चलो भाई पुट करें। वन ऐसे नहीं लिख देना, one zero minus one two, one one zero minus one minus two, three two one zero, three two one zero, और लास्ट में क्या है, five four, five four three two, five four three two. तो ये हो गया हमारा थ्री बाय फोर का मैट्रिक्स जो हमने बनाना था, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट फर्स्ट देखो, तो यहाँ पे एक्स और वाई के लिए निकालनी है, तो पता है आपको इक्वल मैट्रिक्स है भाई, तो पहले को पहले के इक्वल कर दो, तो वाई की वैल्यू आ गई फोर, इसको इसके इक्वल कर दो तो एक्स की वैल्यू आ गई वन, कुछ खास ही नहीं है, एक्स की वैल्यू वन आ गई और जेड की वैल्यू आ गई थ्री। ये तो बहुत ही आसान था, ये तो बत कराना नहीं चाहिए था मतलब। चलो ऐसे हम सारे क्वेश्चन कर रहे हैं, चाहे वो आसान हो चाहे वो मुश्किल हो, कितना भी मुश्किल हो हमने करना ही है। अगला x plus y equal to six, हाँ ये क्वेश्चन बन गई भाई, five plus z equals to five, box बना लो जहाँ इक्वेशन फाइव प्लस जेड, तो जेड तो जीरो आ गया इसमें, हाँ जेड जीरो आ गया, चलो भाई आंसर भी आ गया। एक्स और वाई एट है, ये बचपन वाला सवाल आ गया कि एक्स प्लस वाई दिया हुआ है और एक्स और वाई एट, तो यहाँ से एक्स निकाल लो वाई माइनस सिक्स और यहाँ पे उठा के पुट कर दो y minus six, y equals to eight, तो आपको पता चल रहा होगा y square minus six y equals to eight, y square minus six y minus eight equals to zero, one eight eight, दो, दो, टू फोर एट होता है, y square minus four y minus two y minus eight equals to zero, तो वाई वाई माइनस फोर, और यहाँ पे माइनस टू आ गया, तो देखो y y y two four eight होता है ना, फोर टू जा फोर टू एट होता है, तो लेकिन आ नहीं रहा ये, और यहाँ पे मैं अगर मैं माइनस टू कॉमन ले रहा हूँ तो ये वाई प्लस एट बन रहा है, देख रहे हो आप, ठीक है। इसका मतलब कुछ गड़बड़ है यहाँ पे, ठीक है ना। देखते हैं क्या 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 हो रहा है यहाँ पे, देखें जरा, देखा गलती देखो क्या हो रही है, यहाँ पे x की वैल्यू में y माइनस सिक्स क्यों आएगा, सिक्स माइनस वाई आना था, देखा मिस्टेक, तो मैंने बोला कि गलती हो सकती है किसी से भी, तो सिक्स माइनस वाई आना था। X y equals to eight, ध्यान देना आपने, x six minus y, y equals to eight, six y minus y square equals to eight, तो six y minus y square minus eight equals zero, minus y square plus six y minus eight equals to zero, minus common ले लो, y square minus six y plus eight equals to zero, तो कितना आ गया वाई स्क्वायर माइनस, यहाँ लिख लेता हूँ मैं, y square minus six y plus eight equals to zero, one eight eight, आप देख लो भाई फोर टू एट कर लो, देखा तो ये गलतियाँ हो जाती हैं, लेकिन उसको सुधार भी लो आप। टू कॉमन लगे तो y minus four equals to zero, कितना आ गया भाई, वाई माइनस फोर और y minus two equals to zero common ले लिया मैंने, वाई इक्वल्स टू फोर या वाई इक्वल्स टू टू, अगर वाई की वैल्यू फोर होगी तो एक्स की वैल्यू टू होगी, एक्स की वैल्यू टू होगी, और अगर वाई की वैल्यू टू होगी तो एक्स की वैल्यू फोर होगी, ठीक है। ये तो क्वेश्चन हो गया हमारा। अगला है सिक्स का थर्ड पार्ट, तो सिक्स के थर्ड पार्ट में देखो क्या है, x plus y plus z equals to nine, और x plus z equals to five और y plus z equals to seven. तो यहाँ पे एक्स वाई प्लस जेड की वैल्यू पुट कर सकता हूँ मैं यहाँ से उठा के, तो मैंने पुट कर दी सेवन, तो एक्स की वैल्यू आ गई टू। अगर एक्स की वैल्यू टू है भैया तो यहाँ पुट कर दो two plus z equals to five, z की वैल्यू आ गई थ्री, अगर जेड की वैल्यू थ्री है तो यहाँ पुट कर दो y plus three equals to seven, तो वाई की वैल्यू आ गई फोर, तो आंसर आना चाहिए टू फोर थ्री, ठीक है ना। एक बार चेक कर लेना, आंसर आ गया हमारे पास टू फोर और नंबर सेवन देखो, यहाँ पे भी हमें ए बी सी डी की वैल्यू निकालनी है, तो a minus b equals to minus one और two a plus c equals to five, देख रहे हो आप। और यहाँ पे आ गया two a minus b equals to zero, two a minus b equals to zero, जिससे ये पता चल जाएगा कि two a equals to b. जब भी आपको कुछ ऐसा मिले ना वहाँ लिख लो भाई। तो बी की वैल्यू टू ए आ गई, तो पहले आगे लिख लूँ, चलो पहले आगे का लिख लेते हैं यार, थर्टीन। तो बी की वैल्यू अगर मैं टू ए यहाँ पुट कर दूँ ना तो देखो क्या आएगा, बी की वैल्यू टू ए, बिल्कुल सही समझे, ए की वैल्यू आ गई, अगर ए की वैल्यू वन है तो बी की वैल्यू कितनी होगी, बी की वैल्यू टू होगी। तो भैया ए और बी तो आ गया, अगर ए आ गया वन तो सी क्यों नहीं निकाल रहे आप, सी आ गया थ्री, और अगर सी आ गया थ्री तो डी क्यों नहीं निकाल रहे हो, तो डी की वैल्यू कितनी आ गई, डी की वैल्यू थर्टीन में से नाइन, नौ चार तेरह, और डी की वैल्यू होगी चार, खत्म, कुछ मुश्किल नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है कि ये स्क्वायर मैट्रिक्स कब होगा। अरे भैया स्क्वायर मैट्रिक्स कब होगा, जब रोज और कॉलम बराबर होंगे, ऑप्शन सी, ठीक है। अगला कहता बताओ कौन सा इक्वल है, कौन सा क्या इक्वल है, नाइन्थ क्वेश्चन है, देखो three x plus seven equal to zero, ये इसको इसको जीरो कर दो, दोनों इक्वल कह रहा है, इक्वल कब होंगे, तो एक्स की वैल्यू आ गई कितनी आ गई, थ्री एक्स प्लस सेवन है, एक मिनट चेक कर लेता हूँ मैं कि थ्री एक्स प्लस सेवन ही है ना। देखो यहाँ पे एक्स की value minus seven by three आ रही है, ठीक है ना। अच्छा अब इसमें हो क्या रहा है, यहाँ पे हो रहा है कि ना एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, this is a very important question. अरे यार भाई अगर चलो मैंने माना कि यहाँ पे वैल्यू नहीं निकल रही, यहाँ पे वैल्यू नहीं है, यहाँ और यहाँ पे वैल्यू नहीं है, लेकिन ये तो वैल्यूज़ हैं, यहाँ क्या दिक्कत है, इनको आपने इक्वल क्यों नहीं, ये इक्वल होनी चाहिए थी भाई, ये इक्वल होनी चाहिए थी, क्योंकि यहाँ पे कोई कोई वेरिएबल नहीं है, तो यहाँ पे corresponding values are not equal, ध्यान दो, corresponding values are not equal. अरे यार कोरस्पॉन्डिंग वैल्यूज अगर इक्वल ही नहीं है ना तो ये इक्वल मैट्रिक्स ही नहीं बन सकती, तो भैया not possible to find. Equal matrix को बनाने के लिए भी जो, जो हमें एलिमेंट्स दिए वो इक्वल होने चाहिए, तो इसका आ गया नॉट पॉसिबल टू फाइंड। अब देखो क्वेश्चन नंबर टेन देखो, आप थ्री बाय थ्री की मैट्रिक्स बनानी है और जीरो और वन ही एलिमेंट है, तो इसमें ना फॉर्मूला होता है टू की पावर एन, दो एलिमेंट है तो दो और टू की पावर एन, तो कितना हो गया एलिमेंट नाइन, ठीक है ना, ऑर्डर नाइन है, तो टू की पावर एन होता है पाँच सौ बारह भैया, तो ये आ गया पाँच सौ बारह, ठीक है ना। अच्छा देखो यहाँ पे हमारा जो थर्ड चैप्टर है इसका इसके हमने एग्जाम्पल्स भी कर लिया, एक्सरसाइज भी कर ली, ठीक है। अब इसके बाद हम 3.2 लेके आएंगे, एग्जाम्पल्स प्लस एक्सरसाइज। अगर आपको वीडियोज़ पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ वीडियोज़ को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.